Hello and welcome to sports fact, मैं हूं आपके साथ अभिषेक भारद्वाज। आईपीएल का मेगा ऑक्शन समाप्त हो चुका है और मेगा ऑक्शन के बाद एक खिलाड़ी जो है जिसका नाम लगातार चर्चाओं में रहा है और उस खिलाड़ी को लेकर चर्चा होनी भी चाहिए। आईपीएल के इतिहास में बेहद ही शानदार तरीके से बल्लेबाजी, मैदान पर बेहद ही शानदार तरीके की फील्डिंग, इसके बावजूद उस खिलाड़ी के ऊपर बोली ना लगना कहीं ना कहीं आईपीएल देखने वाले हर एक फैन के लिए बहुत ही करारा झटका साबित हुआ है। और इस कड़ी में आपको बता दें कि खुद उनकी टीम ने उनके पीछे बोली नहीं लगाई और साथ ही साथ जिस तरीके से इस खिलाड़ी ने भी ये सोचा नहीं होगा कि कम से कम उनकी टीम जिससे वो लगातार पिछले कई सालों से खेलते हुए आ रहे हैं वो भी उनके पीछे बिडिंग में नहीं जाएगी। जी हम बात कर रहे हैं उस खिलाड़ी की, आ, वो नाम है suresh raina. जी हाँ, suresh raina को लेकर लगातार कई तरीके के आ, मीडिया में खबरें चली, लगातार उनके csk के आ, जो है बिडिंग ना लगाने के पीछे की तमाम तरह की वजहों पर बातचीत हुई। हमने भी हर एक पहलू पर चर्चा की, आपको उन पहलुओं पर भी बताया कि suresh raina किन उन वजहों से वापस से वो क्या क्या ऑप्शन है suresh raina को लेकर, जिसको लेकर वापस से हम उनको आईपीएल दो हज़ार बाईस में देख सकते हैं, उन पे भी चर्चा की हमने। साथ ही साथ सोशल मीडिया पर लगातार तमाम तरह की खबरें आ रही हैं कि वो मुंबई इंडियंस में जा सकते हैं, किसी और टीम में भी जा सकते हैं, लेकिन भैया जब तक पर्स अलाउ नहीं करेगा किसी टीम को, अभी भी ऑप्शन जो है वो पर्स के बिहाफ पे ही है। जिस भी टीम के पास आप देख सकते हैं दो करोड़ से ज्यादा रुपए हैं, उनके पास ऑप्शन है suresh raina को अपने खेमे में लेने की। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि देखिए आईपीएल के साथ साथ जब आईपीएल का मेगा ऑक्शन चल रहा था उसके पहले एक बुरी खबर आई थी। जी हाँ, वो बुरी खबर ये थी कि suresh raina अपने पिता को खो चुके थे और ये कहीं ना कहीं किसी भी इंसान के लिए बहुत ही एक कह सकते हैं कि इमोशनल ब्रेकडाउन वाला पल होता है, भावनात्मक जो एक पहलू होता है उससे कहीं ना कहीं suresh raina जूझ रहे थे लगातार। और raina किस तरीके से अपने पिता को खोने के बाद उनको मिस कर रहे हैं, एक तस्वीर उन्होंने साझा की है, उस तस्वीर को हम आपको हम आपको दिखाने वाले हैं, उस तस्वीर को उस तस्वीर को देखिए। और साथ ही साथ raina ने उसमें लिखा है कि देखिए जिंदगी वैसी नहीं चल रही है, हम आपको बहुत ही ज्यादा मिस करें, आप हमारी यादों में हमेशा यूं ही बरकरार रहेंगे, आप हमारी यादों में हमेशा हमारे साथ रहेंगे। तो ये एक इमोशनल पोस्ट जो है वो suresh raina ने शेयर किया है, अपने पिता को श्रद्धांजलि देते हुए, अपने पिता को प्रणाम करते हुए एक तस्वीर suresh raina ने शेयर की है। और कहीं ना कहीं ये भावनात्मक पल जो है किसी भी इंसान के लिए बहुत ही ज़्यादा अहम होता है। और कहीं ना कहीं suresh raina जिस तरीके से अपने पिता से प्यार का इजहार कर रहे हैं, जिस इमोशनल तरीके से उन्होंने ये इस कोट को शेयर किया है, कहीं ना कहीं फैंस भी बहुत ज़्यादा उदास है। जिस तरीके से suresh raina ने जब ये खबर साझा किया था कि वो अपने पिता को खो चुके हैं, उनके पिता अब इस दुनिया में नहीं रहे। तब जाकर लगातार आ, हमने आपको इस पर अपडेट भी दिया था। suresh raina जिस तरीके से लगातार एक शांत और खामोश तरीके से उनको हम देखे थे तस्वीरों में लगातार। तो देखिए तमाम तरह की बातें चली suresh raina को लेकर, आ, उनके पीछे ऑक्शन में बोली लगाने को लेकर, इन सब पहलुओं पर हम बातचीत कर चुके हैं। लेकिन अब वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं एक बार फिर से कि suresh raina ने अपने पिता के लिए किस तरीके से प्यार का इजहार किया है, अपने पिता को श्रद्धांजलि देते हुए किस तरीके से उन्होंने एक कोट शेयर किया है उस तस्वीर के साथ, वो आप तस्वीर को देखिए। तो चलिए ऐसे ही खबर और अपडेट के लिए Sports Fact के साथ बने रहेगा। और अभी तक आपने चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही साथ नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करें।